हेलो स्टूडेंट्स लास्ट क्लास में हमने लिया था ग्रीन एल्गी के बारे में। तो ग्रीन एल्गी ग्रीन एल्गी के जनरल कैरेक्टर के बारे में, फिर ग्रीन एल्गी के मेंबर्स जो हमने किए थे वॉलवॉक्स, उडोगोनियम और कारा, उससे पहले हमने लिया था साइनोफाइसी और उसके दो मेंबर लिए थे हमने नॉस्टॉक और ऑसिलेटोरिया। अब हम ले रहे हैं तीसरी क्लास pheophyceae. pheophyceae यानी कि ब्राउन एल्गी यानी कि भूरे शैवाल। तो पहले हम इसे भी उसी क्रम में पढ़ेंगे, पहले हम देंगे इसके जनरल कैरेक्टर, फिर हम लेंगे इसका मेंबर। तो सबसे पहले देखिए जनरल कैरेक्टर। pheophyceae या ब्राउन एल्गी जो है इसके लगभग 240 मेंबर पाए जाते हैं, जिनकी 15,000 से अधिक स्पीसीज है। इन एल्गी में जो सबसे सामान्य कैरेक्टर देखिए, मैं आपको एक जनरल बात बता देती हूँ। ये एल्गी जो होती है ये समुद्र में मिलते हैं अधिकांशतः। इसके अंदर जो हमने हमने आपको पहले भी बताया था कि हमें कोई भी एल्गी की क्लास पढ़नी है तो हमें मोटा मोटी उसका कैरेक्टर पता होना चाहिए कि उसका हैबिटेट कैसा है, यानी आवास, उसका हैबिट कैसा है, यानी उसका थैलस कैसा है, फिर उसके बाद में उसके अंदर वर्णक कौन कौन से हैं, उसके अंदर फ्लैजिला कौन कौन सी है, उसके अंदर रिप्रोडक्शन कौन सा है, सेल वाल किसकी बनी हुई है और स्टोर फूड किस प्रकार का है, ये मुख्यतः आपको पता होना चाहिए। ठीक है, तो देखिए इसके अंदर जो पिगमेंट की बात करें तो इसके अंदर क्लोरोफिल ए, क्लोरोफिल सी तथा कैरोटीन होता है और जेंथोफिल मिलते हैं। इनके अंदर जो ब्राउन कलर होता है वो जेंथोफिल्स की अधिकता के कारण होता है। जेंथोफिल में अधिकांशतः फ्यूकोजेंथिन प्रकार का जेंथोफिल मिलता है जो इनको ब्राउन कलर देता है। इसी कारण ये जो एल्गी है वो भूरी शैवाल या ब्राउन एल्गी कहलाती है। अब इसके कुछ मेंबर हैं प्लूरोक्लेडिया, स्फेसिलेरिया, स्यूडोबोडेना आदि की कुछ जातियां जो है वो फ्रेश वाटर में मिलती है, बाकी अधिकांशतः यह आपको मैराइन वाटर में ही मिलेगी। लाल शैवाल और भूरे शैवाल मोस्टतः आपको समुद्री वाटर में ही मिलेंगे। बहुत कम मेंबर होते हैं इनके जो आपको फ्रेश वाटर यानी कि नदी, तालाब, झरने और झीलों आदि में मिलेंगे। ये सामान्यतः कोल्ड वाटर में मिलते हैं, लेकिन एक्टोकार्पेल्स, डिक्टियोटेल्स और सारगैसम कुछ इनके जीनस हैं जिनकी स्पीसीज जो है आपको वो हॉट वाटर में मिलती है। इसके अलावा अधिकांश जो ब्राउन एल्गी है वो intertidal zones of rocky coast line यानी कि जो ज्वार भाटे अंतर ज्वारीय क्षेत्र के जो चट्टाने हैं वहाँ पे आपको मिलेगी। ये जो होती है चट्टान के ऊपर अटैच रहते हैं, जिस ऑर्गन से ये अटैच रहते हैं उसे कहते हैं होल्ड फास्ट। इनके अंदर एयर ब्लैडर पाए जाते हैं इन शैवालों में, यानी कि ऐसे चैम्बर जिनके अंदर एयर भरी हुई रहती है, जिसके कारण ये क्या करते रहते हैं, तैरते रहते हैं। तो ये एयर ब्लैडर एक तरह से इनको बायोन्सी प्रदान करते हैं। भारत में यदि देखें तो ये द्वारिका, पोरबंदर, मुंबई, लक्षद्वीप, मालदीव आदि में मिलते हैं। अब इनके ले लेते हैं हम जनरल कैरेक्टर डिटेल में। तो इनकी थैलस यदि देखें तो थैलस इनका कॉम्पैक्ट या कॉम्प्लेक्स होता है।
इनमें एक कोशिकीय या फिर जो सिंपल फिलामेंटस फॉर्म है वो नहीं होती है। कॉम्प्लेक्स है, इसमें आपको फिलामेंटस फॉर्म तो मिलेगी लेकिन थोड़ी कॉम्प्लेक्स होगी। इसके अंदर हिट्रोट्राइकस मिल सकता है। हिट्रोट्राइकस का मतलब ऐसा शैवाल जिसके अंदर एक से अधिक तंतु हैं और वो अलग अलग प्रकार के हैं, यानी कि एक इरेक्ट प्रकार के हैं और एक प्रोस्टेट प्रकार के हैं, जैसे एक्टोकार्पस। दूसरा है मल्टी एक्सियल। मल्टी एक्सियल का मतलब है है तो सारे इरेक्ट लेकिन एक से अधिक एक्सिस एक ही शैवाल में निकल रहे हैं, जैसे मारी एक्यूट एक्यूटुला। फिर उसके बाद में है यूनी एक्सियल स्यूडोपैरेन्काइमेटस। स्यूडोपैरेन्काइमेटस का मतलब होता है कि है तो बहुत सारे फिलामेंट लेकिन वो आपस में इस तरह से चिपक कर अरेंज हो गए हैं कि बाहर से हमको लगता है एक ही मोटा फिलामेंट है, तो उसे कहते हैं स्यूडोपैरेन्काइमेटस। इसके बारे में हमने जब एल्गी के जनरल कैरेक्टर किए थे तो थैलस के अंदर मैंने आपको डिटेल में बताया था कि स्यूडोपैरेन्काइमेटस कैसा होता है, जैसे नीमासिस्टिस। फिर उसके बाद पैरेन्काइमेटस यानी कि एक्चुअल ऐसा कोई फिलामेंट है जो उसने लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई तीनों में वृद्धि कर ली है तो वो एक्चुअल पैरेन्काइमेटस कहलाता है, जैसे कि लेमिनेरिया और फ्यूकस। इसके बाद में देखिए लेमिनेरियल्स तथा फ्यूकेल्स जो ऑर्डर है उनमें होल्ड, उसका जो थैलस है वो तीन भागों में डिफरेंशिएट रहता है। होल्ड फास्ट यानी कि वह ऑर्गन जो उनको चट्टानों से चिपकाता है, फिर स्टॉक और फिर जो पीछे वाला प्लाट जो लीफ नुमा होता है वो कहलाता है ब्लेड। इसका जो स्टॉक और ब्लेड है उसके अंदर एपिडर्मिस, कॉर्टेक्स और मेडुला तीन पार्ट पाए जाते हैं। इस थैलस की जो वृद्धि होती है वो शीर्षस्थ, इंटरकैलरी और ट्राइकोथैलिक प्रकार की हो सकती है। शीर्षस्थ का मतलब ये होता है कि केवल एपिकल पार्ट से ही वृद्धि हो रही है। इंटरकैलरी का मतलब है एपिकल यानी टॉप और बॉटम के बीच का जो भाग है वो थैलस की लंबाई बढ़ाने के लिए जिम्मेदार है। ट्राइकोथैलिक का मतलब जैसे ट्राइकोम के कारण वृद्धि हो रही है, जैसे एक्टोकार्पेल्स। इनकी सेल वॉल की बात करें तो ये दो लेयर में विभाजित रहती है। आउटर लेयर जो होती है वो एल्जिनिक तथा फ्यूसिनिक एसिड की बनी हुई होती है तथा इनर लेयर सेल्यूलोज की बनी होती है। एल्जिनिक एसिड जो है वो इकोनॉमिकली बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो लेमिनेरिया सारगेसम ज़्यादा जो एल्गी है इसकी, उसके द्वारा आर्टिफिशियल सिल्क और एडेसिव बनाया जाता है। फिर इसके जो साइटोप्लाज्म है उसके अंदर रिफ्रैक्टिव बॉडी पाई जाती है, जिनको फ्यूकोसन वेसिकल कहते हैं। ये जो है उन कोशिकाओं में मिलती है जो कोशिकाएं मेटाबॉलिकली ज़्यादा एक्टिव है। तो fucoxanthin vesicle metabolically active cell होने का कैरेक्टर है। इसके अंदर पिगमेंट की बात करें तो इनके जो क्रोमेटोफोर होते हैं वो चपटे और डिस्कॉइडल होते हैं। क्लोरोफिल ए है, क्लोरोफिल सी, बेटा कैरोटीन के साथ में जैंथोफिल की अधिकता है। जैंथोफिल की बात करें तो ल्यूटीन, फ्लेवोजेंथिन, वायलोजेंथिन, इसके अलावा फ्यूकोजेंथिन मिलता है।
फिर इसके बाद में देखिए इसकी यदि फोटोसिंथेटिक लैमेली की बात करें तो तीन अथवा चार थाइलेकॉइड से निर्मित होती है। स्टॉक्ड न होकर एक दूसरे के पैरेलल होती है और इसके अंदर पायरेनॉइड पाया जाता है जो सिंगल भी हो सकता है, स्टॉक्ड और धसा हुआ रहता है। स्टोर फ़ूड जो होता है उसमें लेमिनेरिन और मैनिटॉल होता है। इसकी सेल्स जो होती है वो यूनिन्यूक्लिएटेड होती है। प्रत्येक केंद्रक में एक या अधिक न्यूक्लियोलस पाई जाती है। इसके अंदर कुछ जो जीनस है जैसे फ्यूकस के अंदर क्रोमोसेंटर पदार्थ पाया जाता है। रिप्रोडक्शन इनमें तीनों प्रकार का पाया जाता है, वेजिटेटिव, एसेक्सुअल एंड सेक्सुअल प्रकार का। इनकी यदि फ्लैजिलाओं के बारे में बात करें तो फ्लैजिला जो होती है लेटरली अरेंज होती है, यानी कि पार्श्व में होगी, ना टिप पर होगी, ना पोस्टीरियर, ना एंटीरियर, लेटरल में होगी। ये दो होती है, दोनों अलग अलग लंबाई की होती है, इसलिए इसे हिट्रोकॉन्टी कहते हैं। एक एक्रोन्यूमेटिक होती है, एक पेंटोन्यूमेटिक होती है। दूसरी देखिए इसके अंदर फिर बात करते हैं रिप्रोडक्शन का। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन जो होता है वो फ्रेगमेंटेशन के द्वारा होता है। इसके अलावा कभी-कभी जो है वो प्रोपाग्यूल्स के द्वारा भी होता है। इसके कुछ ऑर्डर के अंदर अलैंगिक जनन जो होता है वो जूस्पोर के द्वारा होता है, जैसे फ्यूकेल्स, डिक्टियोटेल्स, टाइलोप्टेरिडेल्स के अंदर। इसके अलावा देखिए इनके अंदर यदि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करें तो इसमें अंदर यूनिलोक्यूलर एंड प्लूरिलोक्यूलर स्पोरेंजिया बनती है। दो प्रकार की स्पोरेंजिया होती है, ये हम जब इसका मेंबर करेंगे तो आपको डिटेल में समझ में आ जाएगा। यूनिलोक्यूलर के जो चल बीजाणु होते हैं यानी जो स्पोर होते हैं वो हैप्लॉइड होते हैं, जबकि प्लूरिलोक्यूलर के डिप्लॉइड होते हैं, लेकिन ये दोनों स्ट्रक्चर में एकदम सेम होते हैं। और इसके जो जूस्पोर होते हैं वो यूनिन्यूक्लिएटेड यानी एक केंद्रक है, किडनी शेप है, द्विकशाभिका है यानी बाइफ्लैजिलेटेड है, कशाभिका वो लेटरली प्लेस्ड होगी, हिट्रोकॉन्टी होगी। इसके अंदर क्रोमेटोफोर, कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल और आई स्पॉट पाए जाते हैं। इसके कुछ ऑर्डर जैसे टिलोप्टेरिडेल्स के कुछ सदस्य कभी-कभी बीजाणुदानी का जीवद्रव्य एक बड़े आकार के क्वाड्री न्यूक्लिएटेड बीजाणु में रूपांतरित होता है, जिसे मोनोस्पोर भी कहते हैं। फिर pheophyceae के अंदर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होता है वो आइसोगेमस या एनआइसोगेमस प्रकार का होता है और कुछ में ऊगेमस प्रकार का भी होता है। यानी तीनों प्रकार का रिप्रोडक्शन, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन आपको यहाँ मिलेगा। इसके जो गैमीट होते हैं वो चल बीजाणुओं के समान होते हैं, जैसे जूस्पोर है वैसे ही द्विकशाभिक है और इनके अंदर अधिकांशतः बाह्य निषेचन होता है, इसमें और मियोसिस नहीं होता है। और भूरे शैवालों के जो लाइफ साइकिल है वो तीनों प्रकार का होता है, आइसोमॉर्फिक, हिट्रोमॉर्फिक और डिप्लॉन्टिक। इसका यदि अब क्लासिफिकेशन की बात करें तो फ्रिश नामक साइंटिस्ट ने ब्राउन एल्गी को नौ ऑर्डर में बांटा था, Ectocarpales, Tilopteridales, Cutlerales, Sporochnales, Desmaritales, Laminariales, Sphacelales, Dictyotales and Fucales. तो ये ब्राउन एल्गी के जनरल कैरेक्टर और इसका क्लासिफिकेशन। नेक्स्ट में हम लेंगे इसका मेंबर।